Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे पहली बार बात कर रहा हूं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड पे, HAL। बात करने के पीछे रीज़न है। रीजन ये है दोस्तों, स्टॉक के अंदर एक छोटा सा रैली के बाद फॉल आने वाला है, उस रैली में बायर अट्रैक्ट भी होने वाला है। और दूसरा रीज़न मेरा ये भी है, स्टॉक स्प्लिट होने के बाद जो फॉल देना चाहिए वो मैक्सिमम फॉल नहीं दिया, विदाउट ब्रेकआउट। यहाँ ब्रेकआउट है, यहाँ ब्रेकडाउन है, यहाँ पे ब्रेकआउट है। Without any breakout fake breakdown level बता के ये रियल ब्रेकआउट देके ऊपर चले गया, तो यहाँ पे भी गड़बड़ किया। तो अभी स्टॉक के अंदर यहाँ पे ब्रेकडाउन लेवल है, ब्रेकडाउन लेवल का ट्रेडेड वैल्यू है जिसके ऊपर यहाँ पे स्टॉक क्लोजिंग कर रहा है। तो कई सब्सक्राइबर कंफ्यूजन में जो अनसब्सक्राइब भी कर रहे हैं दोस्तों, आप पहली अनसब्सक्राइबर है जो पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं दोस्तों, आप सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि आज जो एनालिसिस देने वाला हूँ आपको फ्यूचर में काम आने वाला है स्टॉक में काम करने के लिए। अभी यहाँ पे मैं मैट्रिक्स सीरीज लगाता हूँ। आपको पता है मैं मैट्रिक्स क्यों मैट्रिक्स सीरीज इसीलिए लगाता हूँ क्योंकि मैट्रिक्स सीरीज लगाने के पीछे रीजन है कि stock heavy selling heavy buying बता देता है। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, प्लस टू हंड्रेड लेवल अगर स्टॉक जा रहा है तो स्टॉक के अंदर बायर इंटरेस्ट खत्म हो गया, सेलर आने वाला होता है। ये अभी ये कहाँ पे है, प्लस टू फोर्टी फाइव से लेके प्लस टू सिक्सटी सिक्स के पास स्टार मार्क इंडिकेशन है। और एक बात याद रखो, plus level star mark indication ये डिसाइड करता है कि इसके अंदर हैवी बायर खत्म हो चुके हैं, सेलर आ चुके हैं। जो सेलर यहाँ पे ही आए हैं, स्टॉक जानबूझ के यहाँ से लेके यहाँ तक साइडवे स्टॉक चलाते हुए एक अप्रिसिएशन दिया है। इस अप्रिसिएशन को कई लोग यहाँ पे इसे ब्रेकआउट समझ रहे हैं, जो रियल नहीं है। स्टॉक यहाँ पे क्या करेगा, जानबूझ के अपने प्रीवियस यहाँ पे ब्रेकडाउन लेवल का स्टॉक क्या करेगा, यहाँ पे ट्रेडेड वैल्यू को ब्रेक करेगा, जिसे ब्रेक कर दिया। अब जब यहाँ पे ब्रेक किया, स्टॉक को ब्रेकआउट देना चाहिए, जो स्टॉक का ब्रेकआउट ये दे दिया। अब जब ये स्टॉक का ब्रेकआउट ये दिया है, याद रखो ये ब्रेकआउट का हाई जो लेवल है टू वन डबल फाइव, ये ब्रेक किया तो मैं आपको गारंटी देता हूँ two thousand four hundred, two thousand three hundred के बाद HAL दिखेगा। अगर स्टॉक यहाँ पे ये जो यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया, याद ब्रेकआउट दिया, याद रखो ये फेक ब्रेकआउट हो सकता है। क्यों ऐसे हो सकता है? क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ ब्रेकआउट ब्रेक करने के बाद यहाँ पे रेड कैंडल चाहिए, जो ग्रीन देकर फेक ब्रेकडाउन देकर स्टॉक ऊपर गया। अब उसी तरीके से जैसे यहाँ पे बायर को चांस नहीं दिया, यहाँ पे फिर से सेलर को चांस नहीं देना चाह रहा है ग्रीन कैंडल बनाते हुए। यहाँ कहीं पर भी एक रेड कैंडल बन गया, समझ जाना स्टॉक के अंदर सेलिंग इमीडिएट स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों, इमीडिएट स्टार्ट हो जाएगा, जिसका स्टॉक ओवरसोल्ड में यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है। लूज कैंडल फॉर्मेशन है, एक सॉलिड बनाएगा ज्यादा से ज्यादा, उससे ज्यादा सॉलिड नहीं बनाएगा। उसके बाद according to matrix series pressure on selling काफी जल्दी स्टार्ट होगा। तो बस मेरा सजेशन आपसे इतना ही है कि अगर आप स्टॉक में एंट्री लिए बैठे हैं दोस्तों, याद रखो अगर स्टॉक नीचे जाते जाते लेवल ब्रेक होता हुआ दिखा 2080, आप इमीडिएट स्क्वायर ऑफ करो स्टॉक में से। अगर two zero double two zero eight zero का लेवल स्टॉक ब्रेक नहीं कर रहा है, इसका मतलब एक ही है, स्टॉक के अंदर अपॉर्चुनिटी है। अगर 2155 साथ में ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक ऊपर जाएगा। ये दो लेवल जब तक ब्रेक नहीं करेगा हम लोगों को ये डिसाइड नहीं होगा कि स्टॉक नीचे जाएगा या स्टॉक ऊपर जाएगा दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट HAL पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.